नमस्कार दोस्तों, welcome back to stock DNA, the DNA of stock market. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे two black gapping candlestick pattern strategy. जी हाँ दोस्तों, कैंडलस्टिक पैटर्न स्ट्रेटजी की जो सीरीज़ हम लोग चलाने की कोशिश करते हैं उसमें हम लोग हमेशा बढ़िया बढ़िया चीज़, एकदम अनकॉमन सी चीज़ एंड प्रीमियम सी चीज़ सीखने की कोशिश करते हैं। जैसे लास्ट टाइम हम लोग Scoop Pattern Strategy सीखा था, तो ऐसे ही बेहतरीन बेहतरीन पैटर्न स्ट्रेटजी के वीडियोस के साथ साथ आज का भी ये वीडियो है same two black gapping candlestick pattern strategy, जो कि बियरिश कंटिन्यूएशन की एक इंडिकेशन देता है और जो शॉर्ट सेलर्स है उनको एक बेनिफिट मिलता है ये कैंडलस्टिक पैटर्न से। तो पहले हम देखेंगे कैंडलस्टिक पैटर्न है, उसके बाद हम लोग चार्ट के ऊपर भी डिस्कस करेंगे लाइव कि कहाँ पे ये पैटर्न बना और उसके बनने के बाद कैसे स्टॉक मूव किया। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, दोस्तों के साथ लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें जो भी मेरे दोस्त अब नए हो इस चैनल पे इस वीडियो के दौरान। तो दोस्तों पहले ये समझ लेते हैं कि ये टू ब्लैक गैपिंग क्या है। एक्चुअली नाम से ही आपको थोड़ा सा पता चल रहा है, टू ब्लैक गैपिंग मतलब टू मतलब टू कैंडल्स, तो ब्लैक मतलब ब्लैक कैंडल्स यानी कि रेड कैंडल, रेड कैंडल को ब्लैक कैंडल भी कहा जाता है। तो रेड कैंडल्स होगा दो, और उसमें से एक कंडीशंस ये, ये है कि फर्स्ट जो कैंडल होगा, फर्स्ट कैंडल एक बड़े से एक मारुबोजू रेड कैंडल होगा और उसके अगले दिन एक गैप अप होगा। जैसे कि यहाँ पे क्लोजिंग था पिछले दिन, अगले दिन एक, एक गैप अप हुआ, लेकिन पूरे दिन ये सस्टेन नहीं कर पाया और एकदम नीचे जाके क्लोजिंग दिया। क्लोजिंग देने का भी एक क्राइटेरिया है, क्लोजिंग कहाँ पे होगा, इस जो लो प्रीवियस डे का जो लो है उसके नीचे क्लोजिंग होना ज़रूरी है डे टू का मारुबोजू कैंडल। दोस्तों यहाँ पे एक गौर करने की बात है कि यहाँ पे हम लोग मारुबोजू कैंडल को ही कंसीडर करते हैं। यहाँ पे डोजी से भी ऐसे बन सकता है, लेकिन डोजी को हम लोग कंसीडर नहीं करते। लॉजिकली वो भी ब्लैक गैपिंग हो सकता है, लेकिन डोजी को हम लोग कंसीडर नहीं कर सकते। हम लोगों को सिर्फ ये मारुबोजू कैंडल को कंसीडर करने के लिए राज़ी होना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेन फंडा। अभी क्या है कि दो कंडीशन आपने, आपने सीखा यहाँ पे कि अगले दिन गैप अप होना है और प्रीवियस डे का जो लो है उसके नीचे क्लोजिंग देना है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे जो होना है, पिछले दिन का कैंडल ऐसे अगर लो हो उसके अगले दिन का कैंडल ऐसे अगर क्लोजिंग दे तो भी वो है, लेकिन उसके नीचे कैसे एंट्री ले सकते हो, क्योंकि ये बहुत बड़ी कैंडल ऑलरेडी बन चुकी है। तो दोस्तों ये तो ध्यान में रखना ही हमेशा। अभी एंट्री क्या कैसे होगा, अभी एंट्री इसके लो के नीचे होगा और स्टॉप लॉस आप यहाँ पे भी रख सकते हो और यहाँ पे भी रख सकते हो एज एंड when needed. तो दोस्तों अब चलते हैं मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा क्या है, चार्ट है दोस्तों। ये देखो चार्ट रिलायंस का रिसेंट चार्ट, और रिसेंट चार्ट में रिलायंस ने एक ब्रेकआउट जो दिया था, उस ब्रेकआउट के पहले भी हम लोग इस जो लेवल पे जब ब्रेकआउट दे के ऊपर जा रहा था, उस उसी दिन उसी लेवल पे ये हम लोग जो telegram Channel पे इसका शेयर किया था। telegram Channel पे शेयर करने के बाद ये लगभग पाँच छः परसेंट मूव दिया और उसके साथ साथ कई सारे स्टॉक्स है जो टेलीग्राम पे शेयर किया जाता है, जहां से आप लगभग लगभग से लगभग पचास से एक सौ परसेंट एक हफ्ते के अंदर कमाते हो। दोस्तों इस हफ्ते का जो मूवमेंट है उसको जाके जस्ट चेक करो। जो भी मेरे दोस्त अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो, इस डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके क्लिक करके जुड़ जाना और जाके देखना कि इस हफ्ते का जो फ्यू एग्जांपल्स मैं दे रहा हूँ कि रेमोंड, एल्बर्ट डेविड और रेनिंजिन, उसके साथ साथ आज चला यूएफओ, कल चला था EMMBI, और जब चला तो चला बीस परसेंट पच्चीस परसेंट चला ऐसा। तो टोटल जाके देख लेना वहाँ पे क्या क्या शेयर्स होता है, हमारे फ्रेंड्स कैसे वहाँ से प्रॉफिट्स करते हैं। तो प्लीज़ telegram Channel से जुड़ जाओ। तो रिलायंस का ये जो चार्ट है, ये रिसेंट चार्ट में रिलायंस एक रेजिस्टेंस के पास से जैसे घुमा और ब्रेकआउट होने के बाद जो प्रॉफिट बुकिंग के बाद धीरे धीरे वो रेजिस्टेंस को वहाँ पे रिस्पेक्ट किया और धीरे धीरे वहाँ से गया। और देखो एग्जैक्ट यहीं पे ये सेम पैटर्न बना, टू ब्लैक गैपिंग, ये फर्स्ट कैंडल, नेक्स्ट डे देखो गैप अप और उसके लो के नीचे क्लोजिंग और उसके नीचे देखो धड़ाम करके नीचे आ गया और लगभग पाँच से छः परसेंट का मूवमेंट यहाँ से यहाँ तक का तय किया ये दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ गौर करने वाली बात है कि ये पैटर्न आपको हमेशा रेजिस्टेंस के पास ही मिलेगा, रेजिस्टेंस के पास। जैसे कि यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं क्लियर कट रेजिस्टेंस है, क्लियर कट रेजिस्टेंस के पास ही हम लोगों को ये पैटर्न मिला और वहाँ से पाँच से छः परसेंट का जो गिरावट है वो हम लोगों को देखने को मिला। उसके साथ साथ क्या है कि जो शॉर्ट सेलर है, एक्चुअली शॉर्ट सेलर्स क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसके नीचे सेल कर सकते हैं, आराम से प्रॉफिट को ले सकते हैं। यहाँ पे बायर्स जो है वो ये थोड़ा सा उसको दिक्कत हो सकता है क्योंकि बाइंग साइड में ये जो ये अपॉर्चुनिटी नहीं बना है और जो हमारे जो जो स्टॉक्स है, जो फ्यूचर्स के स्टॉक्स है, उनमें ही सिर्फ शॉर्ट सेलिंग अवेलेबल है, अलाउड है। बाकी कैश का स्टॉक्स या nifty 500 का स्टॉक्स, बहुत सारे स्टॉक्स है जिसमें ये शॉर्ट सेलिंग अलाउड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर्स के स्टॉक्स में ये शॉर्ट सेलिंग अलाउड है। तो फ्यूचर्स के स्टॉक्स में जो जो भी मेरे फ्रेंड्स काम करते हैं और शॉर्ट सेलिंग भी करते हैं, तो उन लोगों को ये बहुत ही अच्छा एक पैटर्न सीखने को मिला और उनमें से बहुत अच्छा रिटर्न्स जनरेट करने को भी मिलेगा दोस्तों। दोस्तों इसके साथ साथ चलते हैं नेक्स्ट चार्ट पे। नेक्स्ट चार्ट क्या है? Next chart Kotak Mahindra bank, और आप देख सकते हो एग्जैक्टली वही रेजिस्टेंस एरिया के पास ही मेरा कर्सर है और वहाँ पे देख सकते हो कैसे ये मैं जूम आउट करके रखा हूँ, कैसे यहाँ पे ये बना। और ये बनने के बाद देखो इसके नीचे मार्केट धड़ाम धीरे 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 नीचे आने लगा और देखो कितने सारे रेड कैंडल्स यहाँ पे बनने स्टार्ट हो गए और उसके बाद मार्केट सीधा नीचे अपने नेक्स्ट सपोर्ट के पास ही आके रुका, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो। तो ये टोटल प्रॉफिट आपका अगर आप इस एरिया पे शॉर्ट सेलिंग करते हो तो। अभी देखेंगे एक चार्ट, जो चार्ट आ, सब लोग जानते हैं इसको, ये ट्रेड के लिए उतना फ़ायदेमंद नहीं रहता है, लेकिन जब जब ये चलता है ऊपर या नीचे तब तब ये बहुत अच्छा मौका जनरेट करता है। और उस ये इस स्टॉक का नाम है आईटीसी, जैसा कि आप देख सकते हो रेजिस्टेंस एरिया में ठीक एग्जैक्टली देखो ये कैंडल बना, एक मारूबोजू कैंडल, अगले दिन गैप अप और उसके लो के नीचे क्लोजिंग और उसके लो के नीचे मार्केट एकदम धराशायी हो जाता है। तुरंत वहाँ से एंट्री लेने पर दो चार पाँच दस दिन के अंदर ही ये चला आता है नीचे अपने नेक्स्ट सपोर्ट के पास, जो कि यहाँ पे है और इस एरिया पे आप देख रहे हो एग्जैक्ट सपोर्ट पे। तो वहाँ से फिर से ये थोड़ा सा कुछ कंसोलिडेट करके वहाँ पे कैंडल स्टिक पैटर्न जो भी ऑलरेडी आप सीखे हुए हो, जो चैनल पे जाके बहुत सारे पैटर्न स्ट्रेटजीज के वीडियो है वो उसको देख लेना, वहाँ से कैसे मार्केट फिर से बाउंस करके ऊपर बुलिश हो जाता है वो कैंडल्स की पैटर्न्स भी वहाँ पे डिस्कस किया गया है। उनमें से यहाँ पे भी हम लोगों को दिख रहा है, जैसे कि ये हैमर हम लोगों को दिख रहा है, इसके ज़रिए ये मार्केट फिर से यहाँ पे उठ उठ के एक छलांग लगाया और इसका प्रॉफिट को प्रॉफिट भी जनरेट किया है दोस्तों। तो ये था कुल मिला के बात हम लोग जो सीखे हैं इस वीडियो में, वो है टू ब्लैक जो गैपिंग है वो गैपिंग, और ये इसका टोटल फंडा है और चार्ट के साथ हम लोग इसको सीखने की कोशिश किया। तीन चार्ट हमने देखे और एग्जैक्ट कितने अच्छे काम किए हैं स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से। जो लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं या फिर शॉर्ट सेलिंग का मज़ा लेते हैं वो लोग ये पैटर्न को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और जो भी मेरे दोस्त बाइंग साइड में रहते हो या फिर बाइंग साइड में ट्रेड करना पसंद करते हो वो भी निराश मत होना, क्योंकि क्योंकि सेम पैटर्न आपको बाइंग साइड में भी मिल सकता है। सिर्फ कंडीशन यही है कि एक, एक ऐसे सपोर्ट पे एक ऐसे ग्रीन कैंडल होना चाहिए, अगले दिन एक गैप डाउन होगा, फिर उसके ऊपर जाके क्लोज देगा। इसका जो भी हाई होगा इस हाई पे, हाई के ऊपर जाके ये क्लोज देगा और इसका जो हाई होगा उसके हाई के ऊपर हम लोग ट्रेड कर सकते हैं हमारे नेक्स्ट स्विंग तक। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सेम टू सेम ही है, जस्ट ब्लैक गैपिंग उसका उल्टा ही ये है, इसको आप वाइट गैपिंग भी कह सकते हो, जो कि आपके बुलिश साइड के है निशानी है और इसमें हम लोग बाइंग भी कर सकते हैं। तो बाइंग वाले दोस्त निराश मत होना, क्योंकि आपके लिए ये लास्ट में फंडा भी बता दिया। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को अच्छा लगा ऐसा ही हम मानते हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.